ज्ञान के मार्ग में पीछा नहीं रहना चाहते तो जुड़े हमारे चैनल प्राचीन ज्ञान के साथ और पाए अच्छे अच्छे ज्ञानवर्धक जानकारियां। दोस्तों, भगवान कृष्ण को, लड्डू गोपाल को छप्पन भोग से भी ज्यादा प्रिय हैं यह सात भोग। इन सात भोगों के आगे छप्पन भोग कुछ भी नहीं। छप्पन भोग आप अपनी इच्छा अनुसार बना सकते हैं, परंतु यह सात भोग श्री कृष्ण को अत्यंत प्रिय है। यह janmashtami आप सभी के लिए मंगलमय हो। janmashtami के दिन भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म दिवस मनाया जाता है। लगभग संपूर्ण भारत में janmashtami को बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। दोस्तों, इस बार janmashtami 2024 में 26 अगस्त को मनाई जाएगी। janmashtami के दिन भक्त भगवान श्री कृष्ण जी को, लड्डू गोपाल जी को प्रसन्न करने के लिए छप्पन भोग समर्पित करते हैं। छप्पन तरह के पकवान बनाए जाते हैं और भगवान श्री कृष्ण जी को समर्पित किए जाते हैं। तो अगर आप छप्पन भोग समर्पित करते हैं तो इससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं। छप्पन भोग हो सके तो आप जरूर समर्पित करें, लेकिन अगर आपके पास इतना समय और सामर्थ्य नहीं है कि आप छप्पन भोग समर्पित कर पाए, तो फिर ऐसे में क्या करें जिससे कि हमारे कृष्ण भगवान, हमारे लड्डू गोपाल प्रसन्न हो जाए। देखिए, पांच भोग के समान ही सात चीजें हैं जो लड्डू गोपाल जी को अति प्रिय है, तो हम वह सात चीजें लड्डू गोपाल जी को भोग स्वरूप समर्पित करेंगे जो उन्हें अति प्रिय है, ताकि उन्हें पांच भोग जितना ही आनंद प्राप्त हो। अब हम जानेंगे कि वह कौन सी सात चीजें हैं जो छप्पन भोग के समान ही भगवान श्री कृष्ण जी को प्रिय है। अगर हम वो सात चीजें भगवान कृष्ण जी को भोग स्वरूप समर्पित करते हैं तो हमें छप्पन भोग के समान ही फल प्राप्त होता है। सबसे पहले तो janmashtami के दिन जब आप लड्डू गोपाल जी को भोग समर्पित करें तो कोशिश करें कि आप अपने घर पर बनी हुई चीजों का भोग समर्पित करें। बाहर की मिलावटी चीजों से बचने की कोशिश करें। और लड्डू गोपाल जी को जो चीज सबसे ज्यादा प्रिय है, हमारे कृष्ण कन्हैया लाल को जो चीज सबसे ज्यादा प्रिय है वह है माखन मिश्री। तो janmashtami के दिन आप लड्डू गोपाल जी के लिए मक्खन जरूर बनाएं और हो सके तो मक्खन घर पर ही बनाएं। एक दिन की मलाई या दो दिन की मलाई आप ले लीजिए और उससे आप अपने लड्डू गोपाल जी के लिए मक्खन बना लीजिए। तो देखिए, यहां पर मैंने मक्खन बना लिया है और मक्खन में मिश्री डालकर अब हम लड्डू गोपाल जी को माखन मिश्री का भोग समर्पित करेंगे। तो पहले नंबर पर तो माखन मिश्री है, दूसरे नंबर पर फिर हम मेवे का भोग समर्पित करेंगे। आप मेवा पाक बना सकते हैं, मेवे की बर्फी बना सकते हैं, या जो पांच तरह के मेवे, सात तरह के मेवे इकट्ठे करके लड्डू गोपाल जी को भोग स्वरूप समर्पित कर सकते हैं। janmashtami को आप मेवे का भोग जरूर समर्पित करें भगवान श्री कृष्ण जी को। इसके साथ ही देखिए, janmashtami के दिन धनिया पंजीरी आप जरूर बनाएं। घर पर ही धनिया को भून लें, उसमें मीठा मिलाएं, ड्राई फ्रूट्स मिलाएं और धनिया पंजीरी बनाएं।
धनिया पंजीरी का भोग भी भगवान श्री कृष्ण जी को अति प्रिय होता है और धनिया पंजीरी के भोग के बिना janmashtami के व्रत का पारण नहीं किया जाता है, तो धनिया पंजीरी का आप भोग जरूर समर्पित करें। इसके साथ ही देखिए, पंचामृत का भोग आप जरूर समर्पित करें। पंचामृत में दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पांच चीजें मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है, फिर उनका भोग समर्पित किया जाता है, तो पंचामृत का भोग जरूर समर्पित करें। देखिए, जब भी बच्चा जन्म लेता है तो सबसे पहले शहद उसको छटाया जाता है, तो शहद का भोग आप जरूर समर्पित करें। janmashtami के दिन, janmashtami जो है वह भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म दिवस है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म होता है, तो आप शहद उनको जरूर से जरूर समर्पित करें। उसके साथ ही भगवान श्री कृष्ण जी को खीरा अति प्रिय है, तो janmashtami के दिन आप खीरे का भोग जरूर समर्पित करें। और देखिए, तुलसी भगवान श्री कृष्ण जी को अति प्रिय है। तुलसी के बिना भगवान श्री कृष्ण जी कोई भोग स्वीकार नहीं करते हैं, तो जो भी आप भोग भगवान को समर्पित करेंगे उसमें आप तुलसी जरूर रखें। तुलसी आप एक दिन पहले ही तोड़ के रखें। janmashtami के दिन तुलसी नहीं तोड़नी है, एक दिन पहले ही आप तोड़ के रख ले, ताकि janmashtami के दिन जब आप भगवान श्री कृष्ण जी को, लड्डू गोपाल जी को भोग समर्पित करेंगे तो उसमें आप तुलसी जरूर रखते। फ्रेंड्स, ये सातव भोग है जो भगवान श्री कृष्ण जी को अति प्रिय है। और अगर आप छप्पन भोग नहीं समर्पित कर सकते हैं, छप्पन भोग आप नहीं बना पा रहे हैं, तो यह सात भोग हैं जो आप बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं। इस साल janmashtami पर अत्यंत शुभ वृद्धि और ध्रुव योग का संयोग बन रहा है, जो इस दिन का महत्व बढ़ा रहा है। उद्योग में कामना के साथ मां लक्ष्मी स्वरूप राधा रानी की पूजा से घर में सुख समृद्धि का वास होता है, अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन हर व्यक्ति अपने अपने तरीके से भगवान कृष्ण को प्रसन्न करने के उपाय करता है, विशेष पूजा पाठ करता है। ऐसे में हम आपको बताएंगे कि janmashtami की पूजा में क्या चीजें बेहद है जरूरी, जिनके बिना भगवान कृष्ण की पूजा अधूरा मानी जाती है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक प्राचीन ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाएगा। दोस्तों, janmashtami पूजा में आपको चाहिए होगा दही, शहद, दूध, एक चौकी पीला साफ वस्त्र, पंचामृत, बाल कृष्ण की मूर्ति, गंगाजल, दीपक की बाती, धूप बत्ती, चंदन, अक्षत, माखन मिश्री का भोग की सामग्री, तुलसी का पत्ता आदि और भी कुछ खास चीजें हैं जिन्हें आप कृष्ण पूजा में शामिल करते हैं तो कान्हा जी खुशी से फूले नहीं संभालेंगे, आप पर अनेक और शुभ आशीर्वाद बसाएंगे। janmashtami की पूजा में बांसुरी को अवश्य शामिल करें।
बांसुरी कृष्ण भगवान की सबसे प्रिय वस्तु है। दोस्तों, मोर पंख उनके व्यक्तित्व का हिस्सा है, तो उनकी पूजा में मोर पंख भी अवश्य शामिल करें। मोर पंख खुशहाली और भव्यता का प्रतीक माना गया है। janmashtami पूजा में भगवान कृष्ण के साथ गाय की मूर्ति या गाय की प्रतिमा को अवश्य रखें। श्री कृष्ण गायों से बहुत प्रेम करते थे। उन्हें गायों का ग्वाल गोपाल कहा जाता है। janmashtami के दिन घर में छोटा पालना है या झूला अवश्य रखें। लड्डू गोपाल के लिए बनाए गए भोग में तुलसी पत्र अवश्य डालें। अब बात करते हैं कि janmashtami के इस पावन पर्व पर भगवान कृष्ण की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए। आप प्रातःकाल जल्दी उठें और स्नान ध्यान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र परिधान करें। घर के मंदिर की साफ सफाई आपको एक दिन पहले ही कर लेनी चाहिए। वैसे तो janmashtami की तैयारियां पहले से ही शुरू हो जाती हैं, तो घर की साफ सफाई, घर के मंदिर की सफाई एक दो दिन पहले ही हो जाती है। सुश्रुत होने के बाद पूजा आरंभ कीजिए। जो नृत्य की पूजा होती है वह पहले की जाती है, जैसे कि धूप दीप प्रज्वलित करें। प्रथम पूज्य गणेश जी के साथ सभी देवी देवताओं का पूजन करें। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण का जो बाल स्वरूप है, यानी कि जो लड्डू गोपाल है, उनकी पूजा करें। कृष्ण janmashtami के दिन देवकी, वसुदेव, बलदेव, नंद, यशोदा और लक्ष्मी जी के नाम लेते हुए पूजा प्रारंभ करनी चाहिए। लड्डू गोपाल जी का अभिषेक करें। आप पंचामृत से अभिषेक कर सकते हैं। कच्चे दूध में केसर मिलाकर अभिषेक कर सकते हैं। गंगा जल से अभिषेक कर सकते हैं। केसर मिश्रित जल से अभिषेक कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो। भगवान कृष्ण का आप स्नान करवाएं, अभिषेक करें। उसके बाद उन्हें सुंदर वस्त्र धारण करवाएं। विधि विधान से उनकी पूजा आराधना करें। लड्डू गोपाल जी को इस दिन झूले में जरूर बिठाना चाहिए, तो आप उन्हें झूले में बिठाकर झूला झुलाए। ऐसा कहा जाता है कि भगवान श्री कृष्ण को जो भी भक्त झूला झुलाते हैं उनकी सभी कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं, उनके सभी दुख दूर हो जाते हैं। तो अपनी इच्छा के अनुसार भगवान श्री कृष्ण को कुछ समय तक झूला अवश्य झूलाएं। उसके बाद लड्डू गोपाल जी को भोग अर्पित करें। इस दिन विष्णु पुराण और भगवत गीता का पाठ अवश्य करें। जैसे आप अपने पुत्र की सेवा करते हैं, पुत्र को प्यार करते हैं, उसी प्रकार से इस दिन भगवान श्री कृष्ण की आप पूजा कीजिए। पुत्रवत मानकर उनकी पूजा कीजिए। इस दिन पूजा करने का जो विशेष समय होता है वह रात्रि का समय होता है। इस रात्रि में बारह बजे के बाद भगवान कृष्ण की पूजा की जाती है, उनका जन्मोत्सव मनाया जाता है। तो उस समय भी स्नान आदि करके विधि विधान से भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें। फिर भगवान कृष्ण को झूले में बिठाएं, झूला झुलाएं, भोग अर्पित करें, उनके सामने मंत्र जाप करें, परिवार सहित बैठकर भजन कीर्तन करें। तो अपनी शक्ति, अपने सामर्थ्य, अपनी श्रद्धा के अनुसार भगवान श्री कृष्ण की विधिवत सेवा और पूजा करें। इससे मन को शांति मिलती है और आप जिस भी कामना से भगवान की पूजा करते हैं वह कामना भगवान श्री कृष्ण और पूर्ण करते हैं। इस दौरान भगवान कृष्ण को तरह तरह के भोग लगाए जाते हैं। janmashtami पर इन विशेष चीजों का लगाएं भोग, कान्हा हो जाएंगे प्रसन्न और करेंगे आपकी हर मनोकामना को पूर्ण। दोस्तों, भगवान कृष्ण को माखन मिश्री सबसे ज्यादा पसंद है। कहते हैं कि बाल गोपाल बचपन में चोरी छुपे ढेर सारा माखन मिश्री खाते थे। ऐसे में आपके घर पर मलाई से ताजा मक्खन निकालकर उसमें मिश्री मिलाकर इसका भोग लगाएंगे तो वह अति प्रसन्न हो जाएंगे। धनिया पंजीरी को janmashtami पर प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। janmashtami पर धनिया के बीज को धीमे भूना जाता है और इसमें सूखे मेवे और शक्कर डालकर इसका भोग भगवान कृष्ण को लगाया जाता है। कृष्ण भगवान को पंजरी के साथ पंचामृत का भोग बहुत प्रिय है। लड्डू गोपाल को आप इसका भोग अवश्य लगाएं। मान्यता है कि बिना पंचामृत के श्री कृष्ण की पूजा अधूरी रह जाती है, इसलिए उन्हें पंचामृत का भोग जरूर लगाएं। पंचामृत दूध, दही, घी, शहद, शक्कर आदि से बनकर तैयार होता है। भगवान कृष्ण को लड्डू बहुत पसंद है। सूखी सामग्री में लड्डू बनाने के लिए नारियल, मखाना, घी डालकर लड्डू बनाएं। भगवान कृष्ण को अर्पित करें। janmashtami पर भगवान कृष्ण को छप्पन भोग लगाने का विशेष महत्व है। कहा जाता है कि भगवान इंद्र ने एक बार ब्रजवासियों से रुष्ट होकर वहां खूब वर्षा कर दी थी। इससे बचने हेतु भगवान कृष्ण ने कनिष्ठा उंगली पर गोवर्धन पर्वत को उठा लिया और पूरे ब्रज की रक्षा की। इस दौरान उन्होंने सात दिनों तक बिना कुछ खाए पिए ब्रजवासियों को इंद्र के प्रकोप से बचाया। जब आठवें दिन बारिश बंद हुई और सभी बाहर आ गए तो माता यशोदा और सभी ब्रजवासियों ने मिलकर छप्पन प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन बनाकर कृष्ण कन्हैया को खिलाएं। तब से janmashtami के दिन भगवान कृष्ण को छप्पन प्रकार के भोग लगाए जाते हैं। वीडियो समाप्त करने से पहले आपसे निवेदन है, इस जानकारी को कम से कम दस लोगों को अवश्य शेयर कीजिए ताकि लोग इसके मिलने वाले फायदे से अनजान न रह जाएं। इससे हमारे देश में गौ सेवा पुनः एक बार फिर तेजी से फैलेगा। इसका श्रेय आपको जाएगा। सच्चे भारतीय होने पर गर्व करे, वीडियो को शेयर कर पुण्य कमाया। जय श्री कृष्ण।